Hello friends, welcome to my channel. आज मैं अपने इस न्यू वीडियो में डिस्कस करूंगा कि स्टॉक मार्केट में investing और Trading क्या होती है और दोनों में क्या डिफरेंस होता है। चलिए आज का इन्फॉर्मेटिव वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले investing. Investing क्या होता है? जब आप किसी कंपनी में अपना पैसा लगाते हैं और उसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं उसके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट को देखते हुए, तो उसे हम investing कहते हैं। मतलब आपने उस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। और Trading क्या होता है? Trading होता है जब हम किसी कंपनी में एक पार्टिकुलर इवेंट को या कोई न्यूज़ को प्ले करके पैसे कमाना चाहते हैं, क्विक मनी, तो उसे हम Trading कहते हैं। Investing में पांच चीज़ें आती है। इसमें हम बाय एंड होल्ड की स्ट्रेटजी यूज़ करते हैं, इसमें हम कंपाउंडिंग इफेक्ट को यूज़ करते हैं, ये लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए की जाती है। इसमें हमारा फोकस वैल्यू investing होता है और इसमें stocks को चूज करने के लिए हम कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं। अब Trading में ही पांच चीज़ें आती है। इसमें हम फ्रीक्वेंट या रिपीटेड ट्रेड्स लेते हैं, इसको हम शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए करते हैं। ये short time period like few days या फ्यू मंथ्स के लिए की जाती है। इसमें हमारा एक स्टॉक के प्राइस मूवमेंट को ट्रैक करके उससे पैसे कमाने का फोकस होता है और इसमें stocks को चूज करने के लिए हम कंपनी की एक चार्ट की टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। चलिए अब ये सारे पॉइंट्स को हम डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले investing Trading. Investing हमारी स्ट्रेटजी होती है बाय एंड होल्ड। इसमें आपको किसी भी कंपनी के stocks को बाय करके उसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना रहता है। इसमें हम stocks को जमा करते हैं अच्छे रेट्स पर खरीद कर और एक अच्छा सा पोर्टफोलियो बनाते हैं ताकि वो पोर्टफोलियो आने वाले दिनों में एक अच्छा हमें गेन दे, हमारा एक वेल्थ बने। पर Trading में हम फ्रीक्वेंट ट्रेड्स यूज़ करते हैं जिसमें कि हम छोटे छोटे गेन्स के लिए कोई कंपनी में ट्रेड लेते हैं। इसमें हम frequent buying and selling of stocks, currency या कमोडिटी करते हैं, जिससे कि हम छोटा छोटा पाँच दस परसेंट का प्रॉफिट लेके बाहर निकल जाते हैं। दूसरा डिफरेंस, investing को कंपाउंडिंग के लिए किया जाता है। इसमें हमारा मेन फोकस होता है वेल्थ को बनाना by using magic of compounding. चक्रवर्ती ब्याज का जादू को यूज करते हुए हम investing में पैसे बनाते हैं। इसमें एक इन्वेस्टर जो होता है वो एक कंपनी के लॉन्ग टर्म स्टोरी पे बेट करता है। वो देखता है आने वाले दस साल में ये कंपनी जो करेगी, अभी उसने किया नहीं है, वो जो करेगी उस पर हम बेट करके इस कंपनी में अपने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं। पर Trading को वैसा नहीं किया जाता है। Trading को शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए किया जाता है। इसमें मेन फोकस एक ट्रेडर का होता है कि वो मार्केट की वॉलेटिलिटी मतलब उतार चढ़ाव को यूज करके शॉर्ट टर्म प्रॉफिट बनाए। उसमें कि एक ट्रेडर एक बेट करता है, वो एक न्यूज़ पे बेट करता है कि कोई अच्छी न्यूज़ आ रही है तो अभी एक कोई कंपनी का स्टॉक खरीद लो, वो न्यूज़ आएगी, वो कंपनी में स्टॉक से फायदा होगा तो वो गेन लेके वो कंपनी का स्टॉक को एग्जिट कर देगा। तो ये होती है Trading. थर्ड डिफरेंस, investing एक लॉन्ग टर्म अप्रोच है। इसमें एक इन्वेस्टमेंट पीरियड जो होता है वो फ्यू ईयर्स से लेकर इवन डिकेड्स तक होता है। इसमें हमारा जो अप्रोच होता है वो होता है बाय राइट सिट टाइट। एक अच्छी कंपनी को बाय करना है और बैठे रहना है उस पर, ताकि फ्यूचर में वो कंपनी बड़ी हो तो आपका पैसा भी बड़ा हो जाए। पर Trading में हमारा अप्रोच शॉर्ट टर्म होता है। इसमें इन्वेस्टमेंट पीरियड कुछ मिनट से लेकर कुछ घंटे से लेकर कुछ दिन तक हो सकता है। इसमें हमारा मेन फोकस होता है कैश the opportunity. कोई भी अपॉर्चुनिटी सामने आपको दिख रही है, उस अपॉर्चुनिटी को बस यूज कर लेना है और थोड़े से पैसे कमा लेना है। अब आते हैं फोर्थ डिफरेंस पे। फोर्थ डिफरेंस है investing में वैल्यू investing को फोकस किया जाता है। मतलब कि कोई अच्छी कंपनी को जब वो सस्ते रेट्स पर आती है तो हम उसे परचेस करके रख लेते हैं ताकि वो जब एक अच्छी कंपनी बन जाए, एक बड़ी कंपनी बन जाए, तो हम उसे महंगे रेट्स पर बेच के पैसा कमा सकें। इसमें हम शॉर्ट टर्म फ्लक्चुएशन मतलब कि छोटे मोटे उतार चढ़ाव से हमें कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि हमारा गोल बहुत ही लॉन्ग टर्म होता है।
इसमें हमारा मेन फोकस होता है एक अच्छी कंपनी को बाय करना, क्वालिटी कंपनी को सस्ते रेट्स पर। पर Trading में हमारा फोकस होता है प्राइस मूवमेंट। हम किसी भी कंपनी के प्राइस मूवमेंट को, शॉर्ट टर्म ट्रेंड को देखकर एक स्टॉक को लेते हैं और जब वो बढ़ जाता है तो हम उसे बेच देते हैं। तो फोकस क्या होता है हमारा इसमें कि एक स्टॉक को अप ट्रेंड में, अप ट्रेंड जब वो हो रहा है तो हम उसे बाय करते हैं और उससे जब हमें गेन हो जाता है तो हम उसे बेच देते हैं। वैसे जब नीचे आता है तो हम उसे सेल कर देते हैं और उस तरीके से हम पैसे कमाते हैं। और फिफ्थ डिफरेंस क्या होता है कि investing में हम फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं किसी भी कंपनी की। कंपनीज के हम फंडामेंटल्स देखते हैं कि कंपनी है क्या एक्चुअली में, करती क्या है, कंपनी का काम क्या है। तो इसमें हम देखते हैं कि कंपनी के मैनेजमेंट के लोग कैसे हैं, उनकी क्वालिटी कैसी है, कंपनी की क्वालिटी कैसी है, कंपनी का ब्रांड कैसा है, कंपनी कंपनी की इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, मतलब कंपनी की एक जो स्टॉक है उसका फेयर प्राइस क्या है। अगर हमें उससे कम में मिलता है तो हम उसे परचेस करते हैं और वैल्यू investing बोलते हैं। ये सारी चीज़ें हम एक investing में देखते हैं। पर Trading में हम टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। एक कंपनी के हम चार्ट्स को, एक पैटर्न्स को देखते हैं कि अगर वो कंपनी का चार्ट अप ट्रेंड में तो हम stocks को बाय कर लेते हैं, अगर उस कंपनी का चार्ट डाउन ट्रेंड में, मतलब वो कंपनी का वैल्यू गिर रही है, तो हम उसे सेल कर देते हैं। इसमें हम लोग टेक्निकल डाटा को स्टडी करके अपनी ट्रेड्स लेते हैं। इसमें हम चार्ट्स देखते हैं, ग्राफ देखते हैं, ट्रेंड देखते हैं स्टॉक का, उस स्टॉक का प्राइस एक्शन देखते हैं और उसके पैटर्न्स को देखकर हम ट्रेड करते हैं। तो ये थे पांच पॉइंट जो मैंने डिस्कस किए। आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। और आपको इस वीडियो में कुछ भी वैल्यू मिला है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें। मैं लाता रहूँगा और भी वीडियोस। तब तक के लिए this is Mayur signing off, bye bye.